Hello friends, welcome back in my youtube channel तो friends, previous video पर हमने चेक किया था कि हमने दो user के mailbox create किये थे एक existing user, एक new user अब उनको आज की video के अंदर हम चेक करते हैं उसको हम कैसे access करते हैं अपने out to web access के दोआरा जो एक web browser console है तो सबसे पहले friends आपको start पर जाना है यहाँ पर आपको देखें इंटरेक्स्प्लोर नज़र आएका उसको जास क्लिक कर दिजिए अब friends आपका इंटरेक्स्प्लोर ओपन हो चुका है अड्रेस बार में लिखके https colon double slash localhost slash owa underpress कीजिए उसके बाद friends देखें यह आपके पास एक error है this is a problem with the website security certificate का एक error है वह अभी फ्लाव मेरे exchange के दाए कोई certificate install नहीं है तो अभी फ्लाव में इसको continue this website पे क्लिक करता हूँ उसके बाद OK कर दिजिए अब देखें friends owa का आपके पास web जो है एक page खुल चुका है यहाँ पे आपको अपना user का जो full email address है वो type करना है तो मेरे user का जो full address है मनोज address my domain.local और उसका password जो type कीजिया और प्रेस कीजिया friends हमेशा ध्यान रखना जबी भी कोई भी user first time अपने mail box को access करता है तो उसको language change और time zone का change करना का option आता है तो देखें friends अगर आपका जो भी language है यहाँ से ब्लांग करते हो अब वो language को select करना है अगर English से ब्लांग करते हैं तो English select करना है उसके अगर फ्रेंज वो user जिस country से ब्लांग करता है वो time zone select करना है तो यहाँ पर जाएए और मैं जैसे कि यह user मेरा इंडिया से ब्लांग करता है तो इंडिया वाला option अब select कर लेना ठीक है उसके अगर okay कर देना देखे user देखे यह ओवा हमारा आउटलोग web access जो है इसका console open हो चुका है अब यह जो मेरा user है यहाँ से देख सकते हैं मनोज user है अगर यह किसी को mail send करना चाहता है यहाँ पर new page आएगा मा लीजे इसने administrator को भेजा mail अब friends यहाँ पर subject line और test line आपने लिख दिया friends उसके बाद आपका जो भी recipient उसका full email address आपको रखना है देखने के बाद friends send पर click कर दिजिए आप friends आप देख सकते हो कि mail जो आपकी send हो चुके कोई आपके पास failure की कोई mail नहीं आए inbox के अंद आप देख सकते हो अब यहाँ से इसको log off कर दिजिए ठीक है log off करने के पाद friends आपको जिस user को mail गया है एक बार हम चेक करते क्या इसका mail administrator के पास receive हुआ कि नहीं हुआ देख यह फ्नेक्स आपकोंट का पूरा email address अब ताइप किजिए देखे फ्रेंड्स, मनोज नाम की जो mail है हमारे को receive हो चुकी है आप ये देखिए, इसका मतलब है कि फ्रेंड्स, आपका जो exchange हो proper work कर रहा है इमेल मैं send करता हूँ, देखे फ्रेंड्स, mail जा चुकी है, administrator ने मनोज को mail send कर दिया है इसका मतलब है, फ्रेंड्स कि मेरा जो exchange हो proper work कर रहा है, तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो के इनतरा हमने जाना, कैसे user एक दूसरे mail को center अपने आउट्लुक web access के दुआरा, जो एक web browser के दुआरा, user किसी email भेजी आती है तो फ्रेंड्स, आपको अगर मेरे चैनल पसंद है तो आपसे request है कि मेरे चैनल को जल से जल जाके आप subscribe कीज़ेए, क्योंकि आनुवले टाइम पे मैं exchange server के कुछ भेथरी वीडियो को लाऊंगा, ताकि आपको कई और जाने की जुरत ही पड़ेगी, मेरे चैनल से आपको सा सारे के सारे वीडियो की free of course teaching मिलेगी, thank you so much for watching this video, have a nice day.